Hello student, welcome to this video. Class twelfth biology के एक और नए video में आप सबका स्वागत है। इस video में हम agent of pollination यानी परागण के अभिकर्मक या कारक को discuss करने वाले हैं। सेकंड चैप्टर का बहुत ही इंपॉर्टेंट topic है। इसके अंतर्गत वायु परागण, जल परागण और प्राणियों द्वारा किस प्रकार से परागण होता है इसको हमें पढ़ना है। तो चलिए हम discuss करते हैं agent of pollination यानी परागण के अभिकार अभिकर्मक या कारक क्या होते हैं। देखिए, पिछले video में मैंने आपको बताया कि बताया था कि परागण क्या होता है और किस प्रकार से संपन्न होता है। अब परागण जब होगा तो इसके लिए हमें किसी न किसी, जैसे परागण जब होता है तो किस प्रकार से होता है मैं आपको फिर से बता दूं। देखिए, जैसे कि हम कोई पुष्प बनाते हैं किसी अन्य पौधे में, देखिए अब जैसे परागण होगा तो ये बेसिक सी बात है कि ये पर परागण ही होगा, ठीक है, तभी इनके लिए एजेंट की आवश्यकता होगी। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने ये स्टिग्मा बना दिया है, ये स्टिग्मा है, बढ़ती काग्र जिसको बोलते हैं, ठीक है, हिंदी में। और किसी दूसरे पुष्प पर आपका लगा हुआ है, किसी कोई दूसरा पुष्प है उसमें आपका स्टेमन है, ठीक है। और यहाँ से पोलन ग्रेन्स जो हैं स्फुटित हो चुके हैं। अब इनका इस यहाँ पर यानी कि एंथर से, एंथर यानी कि आपका हो जाएगा परागकोश, परागकोश से स्टिग्मा तक पहुंचाने के लिए कोई ना कोई ऐसा साधन चाहिए जो जो पोलन ग्रेन्स यानी कि जो परागकण यहाँ पर स्फुटित हो चुके हैं इनको स्टिग्मा तक पहुंचा दे। कोई ना कोई ऐसा अपन को कोई ना कोई साधन चाहिए। तो यही जो साधन है वो हमें पढ़ने हैं और इन्हीं साधनों को कहा जाता है agent of pollination, परागण के अभिकर्मक या कारक, ठीक है। तो यही जो एजेंट है वो हमें पढ़ना है। हो सकता है कि जो यहाँ पर एंथर के द्वारा परागकण स्फुटित हो चुके हैं, ये हो सकता है कोई कीट यहाँ से ले जाके स्टिग्मा तक पहुँचा दे, या हो सकता है कि वायु के द्वारा उड़कर चले जाएं, या हो सकता है कि जल के द्वारा, यदि जलीय पौधा है तो जल के द्वारा पहुँच जाए स्टिग्मा तक, ठीक है। तो यही हमें पढ़ना है और इन्हीं कारकों को हमें पढ़ना है कि कौन कौन से ऐसे कारक होते हैं जो pollination करा करा सकते हैं, ठीक है। तो देख सकते हैं आप यहाँ पर पौधे परागण के कारक या अभिकर्मक के रूप में कुछ अजीवीय व कुछ जीवीय कारकों या एजेंट्स का उपयोग करते हैं और परागण की प्रक्रिया को संपन्न करते हैं, ठीक है। देखिए, कुछ जीवीय कारक हैं, कुछ अजीवीय कारक हैं। अजीवीय कारक में हो सकते हैं, देखिए वायु और जल हो सकता है, एबायोटिक एजेंट जिनको हम बोल सकते हैं, वायु या जल। बायोटिक एजेंट में प्राणी होते हैं जिनमें मधुमक्खियां हो सकती हैं, तितलियां हो सकती हैं, पक्षी हो सकते हैं, कई प्रकार के कीट हो सकते हैं, चींटियां हो सकती हैं, ठीक है। तो ये हमें पढ़ना है जो कि प्राणियों के द्वारा होता है, ठीक है।
लेकिन अधिकतर जो पौधे हैं वो परागण के लिए जीवीय कारकों का उपयोग करते हैं, यानी कि उनमें परागण मधुमक्खियों, तितलियों, पक्षियों, चींटियों आदि के द्वारा होता है मोस्ट ऑफ the cases में। ठीक है, अधिकतर पौधे इस प्रकार से परागण करते हैं। देखिए पिछले सभी टॉपिक आपको Playlist पे मिल जाएंगे, वहाँ से आप देख सकते हैं। और उसमें भी मैंने इस प्रकार से आपको पूरा नोट बताया हुआ है। Notes भी इस प्रकार से पीडीएफ आप इसको ले सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, नंबर दिया गया है उस पर कॉन्टैक्ट करेंगे, आपको पीडीएफ नोट दिया जाएगा। देखिए वायु द्वारा परागण अब हम देख लेते हैं। देखिए वायु द्वारा परागण यानी Anemophily, जो वायु द्वारा परागण होता है उसे Anemophily इंग्लिश में बोलते हैं। तो देखिए सबसे पहले ncert में वायु द्वारा परागण दिया गया है। पुष्पों में वायु की सहायता से होने वाला परागण वायु परागण कहलाता है तथा इन पुष्पों को वायु परागित पुष्प कहा जाता है। यानी कि जो हम यहाँ पर देख रहे थे अभी कि जो एंथर है, एंथर से परागकण स्टिग्मा तक पहुँचेंगे, ये कैसे पहुँचेंगे? अब ये वायु द्वारा जब पहुँच रहे हैं तो इस प्रकार के परागण को वायु परागण कहा जाता है, क्योंकि इनका जो माध्यम है पहुँचाने का वो क्या है? वायु है। वायु के द्वारा ये यहाँ से यहाँ तक पहुँचेंगे, ठीक है, हवा के द्वारा, तो इसे वायु परागण बोला जाता है। और ये जो वायु परागण है वो मक्का, गेहूं, घास आदि पौधों में होता है। और भी कई सारे हैं, ncert में आपको मक्का दिया गया है, घास दिया गया है, गेहूं भी आप याद कर सकते हैं। अब देखिए वायु परागित जो पुष्प होते हैं उनकी कुछ विशेषताएं होती हैं जो आपको याद रखनी है, क्योंकि जो वायु परागित पुष्प हैं उनमें ये विशेषताएं होती हैं, इनके कारण ही इनमें वायु परागण होता है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं वायु परागित पुष्पों के परागण हेतु परागकण हल्के तथा चिपचिपाहट रहित होते हैं ताकि वे आसानी से हवा के झोंकों से संचारित हो सकें। मैं ncert का जो डायग्राम है वो आपको शो करूंगा। देखिए ncert में जो डायग्राम दिया गया है आप देख सकते हैं, ये आपका दिया गया है wind pollinated plant showing compact inflorescence and well expose stamen. ये स्टेमन आपका दिया गया है, स्टेमन, और जो स्टेमन है इस, इसमें इस प्रकार से आपका देखिए पोलन ग्रेन्स इस प्रकार से इनका संरचना होता है ताकि हवा का थोड़ा सा भी झोंका आए ये उड़ के यहाँ से पोलन ग्रेन्स निकल जाएं और वहाँ पर स्टिग्मा पर पहुँचने के लिए तैयार हो जाएं। ठीक है, तो इस प्रकार से रहते हैं। इनकी संरचना आप देखिए, जैसे ही हवा आएगी तो यहाँ से इसमें से निकल जाएंगे, अलग हो जाएंगे, ठीक है, स्टेमन से। तो वायु परागित पुष्पों के परागण हेतु परागण हल्के होते हैं, चिपचा चिपचिपाहट रहित इसलिए होते हैं ताकि कहीं चिपक ना जाए और आसानी से हवा के झोंकों से संचारित हो सके। ठीक है, अब आगे देख सकते हैं आप यहाँ पर वायु परागित पुष्प जो होते हैं छोटे होते हैं एवं आकर्षण रहित होते हैं, अर्थात ये ना तो चमकीले होते हैं ना ही इसमें मकरंद होता है। अब देखिए मकरंद और चमकीले इसलिए होते हैं ताकि कोई भी मधुमक्खी इनसे आकर्षित हो, इनके पास आए। जब ये आकर्षित इसलिए नहीं होते क्योंकि इनमें परागण जो है वायु के द्वारा हो रहा है। वायु के द्वारा परागण के लिए कोई भी मकरंद बनाने की आवश्यकता नहीं है और ना ही चमकीले होना चाहिए। चमकीले इसलिए होते हैं पुष्प ताकि जो मधुमक्खी हैं, जो कीट हैं, जो पक्षी हैं, इनकी तरफ आकर्षित हो, लेकिन इनमें आकर्षण की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि इनमें परागण पक्षियों के द्वारा नहीं हो रहा है, इसमें केवल वायु के द्वारा होना है, तो इसमें इनकी कोई ज़रूरत नहीं होती, इसलिए ना ही चमकीले होते हैं और ना ही इनमें मकरंद पाया जाता है। मकरंद एक प्रकार का मीठा पदार्थ होता है जो कि पक्षी वगैरह उसको चूसते हैं, जो जो कि मधुमक्खियाँ वगैरह होती हैं।
उसके बाद देखिए वायु परागित पुष्प एकलिंगी होते हैं, एकलिंगी होंगे तभी तो इनमें वायु का परागण होगा, ठीक है, एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंचाना पड़ेगा। इन पुष्पों में वर्तिकाग्र लंबा होता है। आप देखेंगे कि इनमें वर्तिकाग्र बहुत ही लंबा होता है। मैं यहाँ पर एक आपको पिक्चर शो करूँगा जो कॉर्न कैब, कॉर्न कॉब की है, भुट्टा जो होता है उसकी। यहाँ पर हमने देखा था कि जो परागकोश है उसमें बहुत ही ज़्यादा परागकण उत्पन्न होते हैं, देखिए बहुत ही ज़्यादा मात्रा में होते हैं, लेकिन जो अंडाशय है उसमें केवल एक ही बीजांड होता है, ठीक है, बीजांड तो एक ही रहेगा, जबकि परागण बहुत ज़्यादा बनते हैं, क्योंकि हो सकता है कि वायु द्वारा परागण हो रहा है तो उसमें कई तो ये चांसेस ही नहीं है कि वो स्टिग्मा तक सही तरीके से पहुंच जाएं, ठीक है। हो सकता है कि जो आपके यहाँ से जो पोलन ग्रेन्स हैं निकले हुए हैं यहाँ से उड़ के जाएं, हो सकता है कि कहीं और उड़ के चले जाएं, ज़रूरी थोड़ी है कि स्टिग्मा पर ही पहुँचेंगे। तो इसलिए बहुत ही ज़्यादा मात्रा में बनते हैं ताकि ये किसी न किसी तरीके से यहाँ तक कुछ ना कुछ आ, आ ही जाएँ, ठीक है, तो इसलिए बहुत ही ज़्यादा मात्रा में बनते हैं। अब इसका उदाहरण ncert में दिया गया कॉर्न कॉब है, भुट्टा, ठीक है। भुट्टा में आपने देखा होगा कि जो भुट्टा में उपस्थित जो टेसल्स होते हैं, फुंदने, जो आप देख सकते हैं, आपको पिक्चर शो हो रहा होगा, तो देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा मात्रा में उपस्थित होते हैं, ताकि ठीक है, ये फुंदने जो होते हैं वर्तिकाग्र वर्तिका ही होते हैं जो हवा में झूमते रहते हैं, ताकि परागकणों को आसानी से पकड़ सकें। जैसे यहाँ पर जैसे ही ये आप देख सकते हैं इस वाले डायग्राम में, जैसे ही ये उड़कर पहुँचेंगे तो वहाँ पर जो स्टिग्मा है, स्टाइल है, यानी वर्तिका और वर्तिकाग्र है, वो आसानी से उसको पकड़ सके, इसलिए वो बहुत ही लंबे होते हैं और झूमते रहते हैं हवा हवा में, ठीक है। ये जो टेसल्स होते हैं बहुत ही लंबे होते हैं, तो इस प्रकार से इसको समझ सकते हैं। वायु का परागण इस प्रकार से होता है। और नेक्स्ट video में हम देखेंगे जल परागण और उसके बाद हम प्राणी परागण देखेंगे। थैंक्स फॉर वाचिंग, मिलते हैं अगले video में। इससे पिछले सभी video Playlist पे मिल ही जाएंगे, और सब्सक्राइब अभी तक नहीं, नहीं किया है तो कर लेना।